हेलो एवरीवन, आज हम इसमें taalo ki prakrti के बारे में बात करेंगे कि गंभीर प्रकृति और चंचल प्रकृति की तालों में क्या अंतर होता है। और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, जो गंभीर प्रकृति की तालें होती हैं वो उसके अंदर आता है चौ, चौताल, तीव्रा ताल, चौताल आती है, तीव्रा ताल आती है, धमार ताल आती है और सूताल आती है, सूल ताल आती है। वो भी इसके अंदर अंतर्गत क्यों आती है, क्योंकि आप सभी जानते हो सूल ताल जो होता है वो सॉरी ध्रुपद जो होता है वो सूल ताल और चौताल वगैरह में गाया जाता है। और आप सभी जानते हो कि ध्रुपद की जो प्रकृति होती है वो गंभीर मानी जाती है, क्योंकि ये तालों को ध्यान में रखकर ही इनकी प्रकृति, गायकी को ध्यान में रखकर ही इन तालों को सेट किया गया है। और आप सभी जानते हो ध्रुपद जो होता है गंभीर प्रकृति का, प्रकृति की गायन शैली है। और उसके अंतर्गत जो रागें आती हैं, सूल ताल हो गई, चौताल हो गई, तीव्र ताल हो गई और झुमरा सॉरी धमार ताल हो गई, ये सारी तालें जो होती हैं ये गंभीर प्रकृति के अंतर्गत ही आती है। ठीक है, क्योंकि तालों गायकी के हिसाब से तालों का बहुत बड़ा योगदान रहता है। अगली हम बात करते हैं चंचल प्रकृति की। आप सभी जानते हो दीपचंदी जो होती है वो अति चंचल प्रकृति की होती है गायकी, और दीपचंदी जो होती है अति चंचल प्रकृति की ताल होती है। वो भी क्यों होती है, क्योंकि आप सभी जानते हो ठुमरी जो होती है वो ज़्यादातर दीपचंदी में गाई जाती है, जिसकी वजह से इसकी जो प्रकृति होती है वो अति चंचल होती है। कहरवा भी चंचल प्रकृति का होता है, क्योंकि कहरवा में भी हम जो सॉन्ग्स वगैरह गाए जाते हैं। दादरा भी चंचल प्रकृति का होता है, क्योंकि जो भी गाने गाए जाते हैं वो सारे चंचल प्रकृति के ही माने जाते हैं। बाकी रागों की प्रकृति अलग होती है कि हाँ भी कोई गाना अगर दरबारी कानड़ा में है तो वो गंभीर प्रकृति का होगा, वो गाना गंभीर प्रकृति का हो सकता है, लेकिन ताल अगर वो चल रही है तो ताल तो वो चंचल प्रकृति की रहेगी। ठीक है, तीन ताल जो होती है, तीन ताल हो गई, झपताल हो गई, तीव्र ताल सॉरी तीन ताल हो गई, झपताल हो गई, कहरवा ताल हो गई, सवारी ताल हो गई, झुमरा ताल हो गई। ठीक है, ये सभी जो तालें होती हैं ये चंचल प्रकृति के अंतर्गत आती हैं। क्यों आती है, क्योंकि ये चंचल प्रकृति की इसलिए अंतर आती है क्योंकि इसके अंतर्गत जो है कि बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल, तराना वगैरह आता है। तराना जो होता है चंचल प्रकृति की गायकी होती है, तीन ताल के अंतर्गत आती है, ज़्यादातर तीन ताल और एक ताल में देखने को मिलती है। और एक ताल और तीन ताल के अंतर्गत बड़ा ख्याल आता है, एक ताल के अंतर्गत आता है। झपताल में भी छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल देखने को मिलता है, छोटा ख्याल देखने को मिलता है। और तीन ताल के अंतर्गत बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल देखने को मिलता है, क्योंकि इनकी जो ये, ये जो तालें जो होती हैं ये चंचल प्रकृति की होती हैं। और आप सभी देखोगे बड़ा ख्याल जो छोटा ख्याल होता है, बड़ा ख्याल रा, रागों की बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ तालों की बात हो रही है कि कौन सी ताल किस प्रकृति की है। क्योंकि अगर आप बड़ा ख्याल देखोगे तो वो एक ताल वगैरह में, एक ताल और तीन ताल में ज़्यादा गाया जाता है, और एक ताल की जो प्रकृति होती है वो चंचल होती है। ठीक है, thank you so much guys, I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी। क्योंकि मुझे किसी ने बोला था कि गंभीर प्रकृति की तालों और चंचल प्रकृति की तालों में क्या अंतर होता है, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। मुझे जितनी इन्फॉर्मेशन मिली मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की। Thank you so much.